अलग अलग तरह से हलवा खाना तो हम सभी को बहुत पसंद है। मैंने आज बिल्कुल अलग विंटर स्पेशल हलवा बनाया है, जो किसी अमृत से कम नहीं है और ये अमृत फल से ही बना है, इसलिए यह हलवा अमृता तुल्य है।
हेलो तो आज की रेसिपी आप लोग देखने के बाद ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर न्यू होंगे तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करिएगा और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो
चलिए इस रेसिपी को बनाते हैं। इसे बनाने के लिए आपको तैयारी एक दिन पहले से ही करनी पड़ेगी, क्योंकि प्रोसेस थोड़ा सा लंबा होता है। तो यहाँ पर थोड़े से मैंने खजूर लिए हैं, कम से कम बारह से तेरह खजूर होंगे और पच्चीस मैंने, पच्चीस दाने मैंने यहाँ पर बादाम के लिए हैं और सात से आठ अंजीर है और अखरोट है। तो यहाँ पर जो ड्राई फ्रूट्स हैं ना, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से घटा बढ़ा भी सकते हैं और और भी एक्स्ट्रा अगर ड्राई फ्रूट्स डालना चाहें तो डाल सकते हैं, जैसे मगज के बीज हैं, पिस्ता है, जो भी डालना चाहें आप डाल सकते हैं। क्वांटिटी का ख्याल रखिएगा बस। फिर इसे अच्छे से धुल करके ओवरनाइट हम सोक करने के लिए रख देंगे। धुलना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि डस्ट वगैरह लगे होते हैं। तो अब देखिए मेरे पास है ये गोंद कतीरा, इसको गोंद कतीरा कहते हैं। बबूल के पेड़ से निकला हुआ ये गोंद होता है। तो ये वाला जो गोंद है ना, ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और लेडीज़ के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जिन लोगों को गांठों में दर्द होते हैं, पाइल्स होता है, पाइल्स हो गया और भी बहुत सारे समस्याएँ होती हैं जिसमें ये जो गोंद है काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। पेचिस वगैरह भी पड़ता है ना तो गोंद फ़ायदा करता है। तो इसे भी धुल करके आप इसमें एक कप के जितना पानी डाल करके इसे सोक करने के लिए ओवरनाइट रख दीजिएगा, क्योंकि गोंद है ना वो बहुत ज़्यादा टाइम लेता है फूलने में। तो दोनों में एक एक कप पानी डाल करके आप सोक होने के लिए रख दीजिए। तभी मैं आपसे मॉर्निंग में मिल रही हूँ। तो मॉर्निंग में मैं बाहर आई थी फ्लावर तोड़ने के लिए, पूजा के लिए फूल। तो व्यूज़ काफ़ी अच्छा लग रहा था, गिनरी गिनरी काफ़ी लग रहे थे अच्छे और उसकी बूंदें पड़ी हुई थी। तो हमने कहा कि चलो थोड़ा सा सूट कर लेते हैं। आप लोग बताइएगा आप लोगों को मेरा गार्डन कैसा लगा। हमारी तरफ धूप नहीं आता इसलिए फ्लावर थोड़े से कम दिख रहे हैं आपको, क्योंकि ठंडियों में धूप की ज़रूरत होती है। तो चलिए अब आगे आगे देखते हैं। तो अभी मैंने एक कटोरा, एक कटोरी, छोटी कटोरी है, उसमें हमने अलसी लिया है। कप से कहें तो एक कप चाय की है और इसे आप भून लीजिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। जब ये इसमें पड़पड़ की आवाज़ आने लगे ना तो बस गैस को बंद कर दीजिएगा और उसे ठंडा होने के लिए निकाल दीजिएगा प्लेट में। और यहाँ मैंने 300 ग्राम ये आंवला है मेरा, और आंवला जो है कि इसे हमें बॉयल करना है। तो आंवला जब भी लीजिएगा फ्रेश लीजिएगा और बड़े लीजिएगा। हमारी जो आज की रेसिपी है उसका हीरो इंग्रेडिएंट्स ये आंवला ही है। तो आंवला के बेनिफिट को क्या ही बताना, सभी को पता है कि आंवला हमारे बॉडी के लिए, हमारे लिए कितना लाभदायक है। तो अभी देखिए कुछ मसाले ले रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच के लगभग मैंने यहाँ पर काली मिर्च लिया है और 25 लौंग है और 25 ही हमने यहाँ पर छोटी इलायची लिए हैं, दो बड़ी इलायची, पाँच तेज पत्ता है और एक चम्मच सौंफ है। और ये गांठ अदरक सूखी अदरक सौंठ की है, जिसे अगर आपके पास नहीं होगा तो आप पाउडर ले लीजिएगा, एक स्टिक दालचीनी के हैं। तो मैं सौंठ को का पाउडर बहुत कम इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि मुझे उसमें उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता जितना कि ये खड़ी सौंठ में आता है। और कुछ नहीं करना होता, बस इसके थोड़े छोटे टुकड़े कर लीजिए और मिक्सी में डाल करके पीस लेंगे ना तो इसका पाउडर बड़ी आसानी से बन जाता है। तो जो भी बड़े मसाले हैं ना उनको कूट लीजिएगा और फिर एक मिक्सर जार में डाल करके आप इनका फाइन पाउडर बना लीजिए। पाउडर बनाने के बाद उसे छान लीजिएगा क्योंकि बड़ी इलायची, छोटी इलायची, ये सब के छिलके जो हैं और अदरक की जो गांठ हमने ली है उसके रेशे सौंठ की, तो छानना बहुत ज़रूरी है। और जो बचा हुआ पार्ट है उसे आप चाय में इस्तेमाल कर लीजिएगा, बड़ी मज़े की चाय बनती है। और जो अलसी था, अलसी का भी हमने एकदम फाइन पाउडर बना लेना है। तो हमें छानने की ज़रूरत नहीं है अलसी अलसी को, अलसी बहुत अच्छे से इसमें कुछ भी नहीं होता है, पाउडर बन जाता है। तो जो आंवले थे ना वो भी उबल गए हैं और उबल करके ये ठंडे भी हो गए हैं। तो अभी क्या करना है ना, आपको इसके जो बीज है वो बीज निकाल लेना है। तो जब भी आंवले के बीज निकालिए ना, आंवले को एकदम ठंडा हो जाने दीजिएगा, क्योंकि अगर गरम-गरम में आप इसके बीज निकालेंगे ना तो जो उंगलियों के पोरे होते हैं ना वो ब्लैक पड़ जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं और फिर फटने लग जाते हैं। और आंवले को भी ना जितना आपको पानी की ज़रूरत होगी बस उतना ही पानी डाल करके आपको इसे पीसना है, बहुत ज़्यादा पानी डाल करके नहीं पीसना है। और इसे भी हम एक प्लेट में पीस करके अलग कर लेंगे। तो अब जो हमने जो ओवरनाइट सोक करके ये ड्राई फ्रूट्स रखे थे ना, ये एकदम देखिए कितने अच्छे तरह से ना ये फूल गए हैं। तो अभी जो खजूर है ना, तो खजूर के जो बीज हैं वो बीज हमें अलग करना है। और जो हमने गोंद था वो भी एकदम अच्छे से फूल करके लिक्विड फॉर्म में आ गया है। तो बहुत ही फ़ायदेमंद है ये रेसिपी। अगर ठंडियों में ना आपके यहाँ कोई भी हो जो जल्दी जल्दी बीमार पड़ जा रहा हो तो उसे भी ये रेसिपी बना करके ज़रूर खिलाइएगा। तो ड्राई फ्रूट्स में भी थोड़ा ही पानी डाल करके हमें पीसना है और एकदम फाइन पीस लीजिएगा, हमें यहाँ छानने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम बनाने का प्रोसेस करते हैं। तो थोड़ा सा लॉन्ग लगता है, टाइम थोड़ा सा लंबा लगता है इसे बनाने में, लेकिन एक बार बना लिया तो ज़्यादा बना लीजिए, महीने दो महीने के लिए आप फुर्सत हो जाएंगे। ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होते हैं। तो दो चम्मच मैंने घी लिया है और घी में एक चम्मच भर करके डाल दिए हैं पोस्ता का दाना।
तो गरम बहुत ज़्यादा घी नहीं करना है, बस घी डालिए और पोस्ता दाना डाल दीजिएगा, क्योंकि पोस्ता दाना को मतलब कि उसका कलर वगैरह नहीं चेंज करना है, अभी हम भूनेंगे। तो इसमें जो ड्राई फ्रूट्स हैं, हमने पीसा था ना तो सबसे पहले हमें ड्राई फ्रूट्स को ही भुनना है। और ये ड्राई फ्रूट्स को हमें इतना भुनना है कि ये एकदम सेपरेट हो जाए इस तरह से, और आप इसे अब खाली कर लीजिए। कढ़ाई में से निकाल करके अलग प्लेट में हमें कर लेना है। और जब भी आप इस रेसिपी को बनाइए तो कास्ट आयरन की ही कढ़ाई में बनाइएगा, कोई और कढ़ाई नहीं लीजिएगा, क्योंकि इसमें जो आयरन होता है ना, बहुत सारे लोगों को अनीमिया का प्रॉब्लम होता है तो उसकी कमी को भी दूर करता है और खून तो ये रेसिपी बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा। तो ये आंवले की जो रेसिपी है ना, ये लोहे की ही कढ़ाई में बनती है। तो ड्राई फ्रूट्स को अलग कर लिए और फिर उसी कढ़ाई में हमने अपने सारे आंवले डाल दिए हैं। तो आंवले की क्वांटिटी ज़्यादा है तो उसी हिसाब से मैंने चार बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर घी लिया है। घी की तो चार चम्मच आपको घी लेना ही होगा। आप बढ़ा सकते हैं लेकिन कम रखेंगे ना तो ये आंवला भुन नहीं पाएगा अच्छे से। अगर भुना नहीं जाएगा अच्छे से तो फिर ये लॉन्ग टाइम नहीं चल पाएगा, इसलिए घी ज़रूर डालिएगा। आंवले को भी जब इस तरह से आंवला आपका सेपरेट हो जाए, कढ़ाई छोड़ने लगे तो फिर क्या करना है, हमें यहाँ पर गुड़ लेना है। तो मैंने थोड़े से पुराने गुड़ और थोड़े इस टाइम में जो आ रहे हैं वो गुड़ लिए हैं। अगर आपके पास पुराने, कितने भी पुराने गुड़ होंगे ना, आप वही डालिएगा। इस रेसिपी में पुराना गुड़ ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो समझ जाइए ना कि ये जो रेसिपी, ये जो हलवा बन रहा है ना, ये किसी अमृत से कम नहीं है आपकी बॉडी के लिए। एक एक बॉडी के पोर जो है ना, जो मतलब कि बंद पड़े होंगी, नसें वगैरह सब खुल जाती हैं। घुटने वगैरह जिनके जाम हो जाते हैं ना, वो उनको भी ये रेसिपी खानी चाहिए, क्योंकि आंवला ऐसी फ़ायदेमंद है। लोग आंवले का इस्तेमाल कम करते हैं कि ये आंवला ठंडा होता है, लेकिन नहीं, ठंडी में आंवले का इस्तेमाल करना चाहिए, वो हमारी बॉडी को हीट रखता है। और जिनको गांठें वगैरह की प्रॉब्लम होती है उन्हें तो ज़रूर खाना चाहिए। तो गुड़ डालने के बाद गुड़ पिघल गया था, तो हमने यहाँ पर ले लिया है। जो हमने मेरा गोंद था ना, वो गोंद हमने इसमें डाल दिया है। अब गोंद डाल करके आपको जब तक इस तरह से बदका ना लगे, लगने लगे, आपको इसे पकाना है। मतलब कम कम समझ जाइए पाँच सात मिनट गोंद डालने के बाद भी आपको इसे पकाना है, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है ना। अब क्या करेंगे, गोंद बदका लगने लगा था ना और कढ़ाई भी छूटने लगा है, तो अब आप इसमें जो हमने ये ड्राई फ्रूट्स को भून करके रखा था ना, वो ड्राई फ्रूट्स आपको डाल देने हैं।
ड्राई फ्रूट्स डाल करके फिर आप इसे पाँच मिनट तक भूनना है आपको। पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं भूनना है, बस ड्राई फ्रूट, क्योंकि ड्राई फ्रूट्स पहले से ही भुने हुए हैं, बस मिक्स हो जाए हमारे। और अब हम यहाँ पर जो हमने मसाले पीस करके रखे थे ना, वो हम दो से तीन बार में करके डालेंगे। पहले मैंने आधे से थोड़ा ज़्यादा मसाला डाला है और फिर इसको मिक्स कर दिया है। उसके बाद मिक्स करने के बाद आप थोड़ा सा टेस्ट कर लीजिएगा और अगर आपको लगे कि हाँ कड़वा नहीं लग रहा है अभी तो आप थोड़े से और मसाले डाल दीजिएगा, क्योंकि सोट वगैरह ना बहुत फ़ायदा करता है। और मैंने तो तीन बार में करके सारे ही मसाले का इस्तेमाल कर लिया था। और अगर आपने ढाई से तीन सौ ग्राम आपने अगर आंवला लिया है तो जितना मैंने मसाला बताया है ना, उतना आपको ज़रूर लेना है। एकदम परफेक्ट आपकी रेसिपी बन करके रख तैयार हो जाएगी। तो मसाले वगैरह भी हमारी बॉडी को बहुत ज़्यादा हीट रखते हैं और चाय वगैरह में तो हर कोई डाल करके पीता ही पीता है। मैंने चाय मसाला की बहुत अच्छी सी रेसिपी बना करके तैयार करके वीडियो अपलोड की है, तो आप लोग ज़रूर चेक करिएगा। मुझे नहीं पता कि मेरी वीडियो में कहाँ कमी रह जाती है, जो कि चलती ही नहीं है। तो अब जब हम सब मसाले वगैरह डाल करके हमारा भुन गया है सब कुछ, तो जो अलसी है ना उसे तब जब डालेंगे आप गैस को बंद कर दीजिएगा। बंद करने के बाद आप जो है कि अलसी को डाल दीजिएगा और इस तरह से मिक्स कर लीजिएगा, क्योंकि अलसी हमने पहले से भून करके रखी हुई है और अलसी को डाल करके हमें पकाना नहीं है। ऊपर से हमें एक चम्मच घी ज़रूर डालिएगा, क्योंकि हमने किसी प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल नहीं किया है, तो घी रहेगा तो आपके जो ये हलवा है ना ये ख़राब नहीं होगा। आप इसे चवनप्राश भी कह सकते हैं, क्योंकि बिल्कुल ये खाने में चवनप्राश जैसा ही लग रहा था। चवनप्राश में इतने ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स पड़ते हैं ना कि उतने ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स तो यहाँ पर मिलेंगे भी नहीं, और अगर आपके यहाँ मिल जाएंगे तो आप बिल्कुल मसाले जैसे मैंने बनाए हैं ना वो सारी चीज़ें भी इसमें ऐड कर दीजिएगा, जैसे कि मुलेठी है और मुसली है, बहुत सारी चीज़ें चवनप्राश में पड़ती है, लेकिन हम मैंने तो सिर्फ सिंपल तरीके से बनाया है, क्योंकि हम मेरा पूरा फोकस आंवला, अलसी और गोंद की तरफ था खाने के लिए। तो इस तरह से आप कितना भी खा सकते हैं। इस तो बन करके देखिए रेडी है ना। तो आप यहाँ पर मैंने ना केसर में डालना भूल गई थी, तो मैं ऊपर से थोड़ा सा डाल दे रही हूँ। उसके बाद मिक्स करके मैं ये जो रेसिपी है, हलवा है, चवनप्राश जो भी आप कहिए, इसे डब्बे में भर देंगे। तो देखने में आप बताइएगा कैसा लग रहा है। जिसका कलर ब्लैक ही इसलिए आया है क्योंकि हमने इसे लोहे की कढ़ाई में बनाया है। और अगर आप स्टील की कढ़ाई या उसमें बनाएँगे तो काला तो नहीं होगा, लेकिन जो बेनिफिट आपको मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा।
तो फ्रेंड्स, आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी आज की वाली रेसिपी कैसी लगी और पसंद आई तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नहीं होंगे तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट करिएगा। मिलते हैं किसी एक।
रेसिपी तो बन गई, बट इसे खाना कैसे है? इसे खाने के लिए आप एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को खाइए। सुबह नाश्ते के साथ खाइए, शाम को दूध के साथ खाइए। इसको खाने से आप यकीन मानिए फ्रेंड, महीना भर जो भी इस्तेमाल करेगा ना, फिर वो रिजल्ट आपको चौंकाने वाला ही मिलेगा, क्योंकि इससे बाल, आँख, शरीर, गांठें, जोड़ों का दर्द सब कुछ सही हो जाता है। फिर उसके बाद आप एक कंटेनर में इसे भर लीजिएगा, कोई भी कंटेनर ले लीजिएगा।